नेक्सकान्फिग्रेशन हमारे वह क्या है। यहां पर मैंने एक हॉलस्फेरिकल चार्च चल ले लिया और इसके रेडियस हमारे पास गिवन है इस गिवन एस आथ तो इसकेस में हमारे पास दो रीजेंस हैं जहां पर हम लोग एलेक्ट्रिक फिल की वेल्म निकाल सकते हैं फर्स्ट दिजन इस इंसाइड गौल स्फियर और यहां पर जो पॉइंट को मैंने बी ले लिया तो यहां पर जो हमारा जो पहला जो पॉइंट ए है वो इनसाइड पॉइंट है तो अगर मुझे यहां पर एलेक्ट्रिक फिल निकालना आ हैं तो वीकेन उस गॉस लॉप तो अगर मैंने फ्लक्स अगर गॉसलोग यूस किया फॉम गॉसलोग हम लोग इस सर्फेस के लिए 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 क्या नेक सकते हैं पर गॉसियन सर्फेस वन वी केन राइट एड़ डॉट बी एस एक्वल टो क्यों इंसाइड बाइ अपसाइलन नॉट और यहां पर जो हमारा जो गॉसलोग सर्फेस फरस्ट है इसके अंदर कोई भी चार्ज नहीं है क्योंकि सारा चार्ज कहा है है हॉलस फिरकल सर्फेस पर है हमारे पास तो इस केस में जो भी चार्ज है वो सभी कहा है सर्फेस पर हमारे पास है तो अंदर कोई भी चार्ज नहीं तो प्लिव इन साइड इस जिरू तो यहां से हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फिल की वैलियो आएगी एट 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 विल आल्सो भी जिरू नेक्स हम लोग क्या करेंगे बाहर म्मी और एक के वैले निकालने तो हमें एक दूसर ग उसली सबस्ण करना पड़ेगा जिसन पे यह पॉइंट भी लाइक करना है तो लेचंट इससे यूर सकेंड गbayल निकालना है और यह पॉइंट भी बिप्र हमें निकालना जो कि आशतिद प्र एग्ट सेकी इस ईस में मे अगें, we can write E.ds और इस बार हमारा जो चार्ज अंदर होगा, वो कितना होगा, क्यों होगा, डिवाइड बाइफ सालनो, और यहां पर जो भी लेक्रिक फिल्ड होगी, यह भी कैसा होगा, जो गॉसिन सर्फेस से क्रॉस कर रही होगी, और जो मैंने डिएस लिया है, वो भी क्या होगा, सेम डिरेक्शन में होगी, तो इलेक्रिक फिल्ड और दिएस बार जगा पर जो यह भी जो यह ग्रीन गॉसिन सर्फेस, सेकंड गॉसिन सर्फेस मेंने डॉकिया है, यहां पर हर जगा पर हमारे पास एलेक्रिक फिल्ड की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी, पर हमारे पास एलेक्रिक फिल्ड की आपद्स to क्या होगी रखेस, फिल्ड का जाएगी और जाएगी, तो सेफल्ड फिल्यू क्या एलेक्रिक फिल्ड की आपद्स to क्या यहां त warfare हमारे पास जब हम लोग अगर अंदर है तो इस case में आपस electrophil की value 0 है और जब हम लोग बाहर जा रहे तो हमारे पास electrophil की value क्या हो जा रही है तो in that case electrophil's value is q upon 4pi epsilon 0. So in case of holospherical charge shell हमारे electrophil का variation होगा तो इसके अंदर holosphere के अंदर हमारे पास electrophil की value आ रही हो क्या रही है 0. तो यह इस तरह से हमारे पास एक ग्राफ आएगा जहां पर इस तरह का ग्राफ हमारा बनेगा इस केस में हमें क्या करना पड़ेगा एक solid sphere लेना पड़ेगा जो की uniformly charged और यहां पर इसकी जो density है और यहां पर मुझे क्या कहा निकालना है यहां पर तो यह तो यह तीन पॉइंट्स है जहां पर हमें क्या करना पड़ेगा लिए जो एसे पास कर रहा है और इसके लिए radius R लेली है मैंने तो यहां पर जो मेरे पास अगर मैंने लिए गॉसलो यूस किया तो एकॉर्दिग तो गॉसलो वाट्वी है according to Gauss law what we can write, we can write E ds equal to, E dot ds equal to charge inside Gaussian surface divided by epsilon अभी यहाँ पे इसके अंदर charge कितना होगा, for the first let's say this is your first Gaussian surface so इसके अंदर charge होगा, let's say this is Q dash Q dash की value होगी density into volume और इसकी volume होगी 4 by 3 pi r cube तो यह हमारे पास charge जो इसके अंदर आगए तो हम लोग यहाँ पे इसकी value पूट कर लेंगे तो यह हमारा होगा row 4 by 3 pi r cube divided by epsilon naught और E dot ds जो है यहाँ पे तो यहाँ पे भी हमारे पास electric field कैसा होगा electric field also be in the radially outward direction and यहाँ पे जो ds होगा उसका direction भी क्या होगा? same ही होगा हमारे पास तो ds और electric field दोनों same direction में हमारे पास है तो फिर से हम लोग यहाँ पे इसे क्या ले सकते हैं? we can write this as this as eds only and which will be equal to row times of 4 by 3 pi r cube by epsilon naught और E को बाहर ले जाएंगे कि be a constant so again we will get e times of integration of ds which is ds integration ds will be 4 pi r square and this will be equal to row 4 by 3 pi r cube by epsilon now 4 pi cancel out हो गया और r हमारा r बचेगा सिर्फ और यहां से हमारे पास after solving this you will get electric field equal to rho r divided by 3 epsilon तो यह हमारे पास electric field की value हो गई जो की radially outward direction हो गई अगर मुझे point b पे electric field की value निकालना है तो इस case में मुझे point b पे निकालना है so what we can do यहां पे small r की जगा मुझे capital r put कर देना चाहिए so in that case electric field क्या हो जाएगा हमारा p r by 3 epsilon so this is the value of electric field at outside point sorry this is the value of electric field at the surface and last case में हमारे पास है जहां पे में point c पे निकालना है so again we will draw a Gaussian surface which will pass through this point c so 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 तो यहां पे हम लोग फिर से variable radius r ले ले लेंगे smaller तो इस case में फिर से हम लोग क्या लिख सकते हैं for point c we can write e dot ds equal to charge inside by epsilon और इस case में जो हमारा charge होगा total charge जो sphere पे है वो हमारा हो जाएगा जो की 4 by 3 pi r cube multiplied by density divided by epsilon and so this is the total charge and e ds की जगा हमारे पास आजाएगा 4 pi electric field into 4 pi r square equal to rho times of 4 by 3 pi r cube by epsilon not जहां से 4 pi 4 pi cancel out हो गया और यहां से हमारे पास जो electric field की value आएगी it will be given by rho r q by 3 epsilon not r square तो यह हमारे पास electric field की value आगी at an outside point c और अगर total charge अगर मैंने यहां पे capital q माल लिया इस sphere पे तो उस case में हमारे पास जो electric field की value होगी it will be simply again by q by 4 pi epsilon not r square तो यह हमारे पास electric field की value हो जाएगा तो हम लोगों ने तीनी जगा पे electric field की value निकाल ली अंदर हमारे पास electric field की value क्या होगी इस formula से हम लोग देंगा और यह surface पे हमारे पास electric field की value होगी and outside point पे हमारे पास electric field की value क्या होगी q upon 4 pi epsilon of r square तो अगर हम लोग यहां पे electric field के graph को plot करें with respect to variation of r तो solid sphere के अंदर हमारे पास electric field है it is directly proportional to r तो इस case में हमारे पास zero से ले करके capital r तक हमारे पास electric field की value होगी यह जो होगा linearly होगा linear graph होगा straight line हमारा बनेगा up to radius r और इसके बाद जो हमारे electric field है it is inversely proportional to r square तो इसके बाद जो हमारे graph बनेगा वो इस तरह का graph बनेगा तो यहां से from origin और from center of the sphere to the radius r electric field will be directly proportional to r और from capital r से जैसे हम लोग बाहर जाएंगे तो हमारे electric field जो होगा it will be inversely proportional to r square तो इस तरह से हमारे बस electric field का variation होगा in case of salt spherical volume charge तो झाजी जो जाई कर दो आदू जो